नमस्कार साथियों, मैं Vinod Kartik let's get TET पर आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, एक और न्यूज मैं आप लोगों के लिए यहां पर लेकर आया हूं। एक और न्यूज में अभी थोड़ी देर पहले पेपर देख रहा था तो मुझको एक न्यूज और मिली है, सोचा कि आप लोगों तक पहुंचा दूं, क्योंकि ये न्यूज भी अगर आप टीचर बनने जा रहे हैं तो आपके लिए बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, यहाँ अभी आप देख रहे हैं परिषदीय स्कूलों में शिक्षकों के सात हजार, बहत्तर हजार सात सौ बारह पद अभी खाली पड़े हुए हैं। ये न्यूज है। तो दोस्तों आइए चलो इसके बारे में देख लेते हैं। प्रयागराज आ, की ये न्यूज है, हिंदुस्तान न्यूज़पेपर में है, तो आप इसको चाहो तो बिल्कुल क्रॉस वेरीफाई कर सकते हो, देख सकते हो इसके बारे में। तो यहाँ बढ़ते हैं सेशन की तरफ को देखते हैं। तो बेसिक शिक्षा परिषद के जो ग्यारह लाख, जो एक लाख तेरह हजार दो सौ नवासी प्राथमिक और पैंतालीस हजार छह सौ पच्चीस उच्च प्राथमिक स्कूलों में सहायक अध्यापकों के जो बहत्तर हजार सात सौ बारह पद खाली पड़े हुए हैं। पिछले तीन साल में अड़सठ हजार पाँच सौ और उनहत्तर हजार सहायक अध्यापक भर्ती के बाद स्थिति में थोड़ा सा सुधार हुआ है, लेकिन प्राथमिक स्कूलों में शिक्षक के जो तिरसठ हजार दो सौ इकसठ पद रिक्त हैं। जून 2021 में ग्रामीण क्षेत्रों के स्कूलों में इक्यावन हजार एक सौ बारह पद खाली थे, जिसका हलफनामा सरकार ने सुप्रीम कोर्ट को पिछले साल जून में ही लगा दिया था। उसके बाद भी लगातार अभियान चलता रहा, धरना प्रदर्शन जारी रहा और ट्वीट भी चलता रहा। ट्वीट पर भी एक अभियान छिड़ा हुआ जिस पर हम हम लोगों ने भी ट्वीट किया है, जो let's get TET है उन्होंने भी ट्वीट किया है। और इसके अलावा नगर क्षेत्रों के स्कूलों में बारह हजार एक सौ उनचास शिक्षकों की कमी है। हालांकि नगर क्षेत्र के कैडर अलग होने के कारण इन पदों पर सीधी भर्ती नहीं होती है, लेकिन प्राथमिक और उच्च प्राथमिक में प्रधानाध्यापक के तिरपन हजार सात सौ अठहत्तर पद रिक्त होने की सूचना शासन को भेजी गई है। साथ में नगर के स्कूलों के जो शिक्षक हैं उनमें भी भारी कमी देखने को मिल रही है। प्रयागराज के शहरी क्षेत्र में सरकारी स्कूलों की अपेक्षा के शिकार हैं। यहाँ बड़ी संख्या में शिक्षकों के पद खाली पड़े हुए हैं और नगर क्षेत्र में सहायक अध्यापकों के जो स्वीकृत पद हैं तेरह हजार छह सौ तिरपन पदों के साथ में केवल पंद्रह सौ चौबीस ही कार्यरत हैं, यानी कि तेरह हजार में से तेरह हजार छह सौ तिरपन पदों में से केवल पंद्रह सौ चौबीस ही कार्यरत हैं। और ये कंडीशन आप यहां देख रहे हैं, कार्य शिक्षकों की तुलना में लगभग आठ गुना यानी बारह हजार एक सौ उनतीस पद रिक्त पड़े हुए हैं। ये कंडीशन है इस वक्त में, लेकिन सरकार फिर भी भर्तियाँ निकालने को तैयार नहीं है। अब ये आइडिया लगाया जा रहा है कि जैसे इलेक्शन आ रहे हैं, इलेक्शन से पहले इन भर्तियों को कराया जाए, लेकिन इलेक्शन के दौर में इन भर्तियों का पूर्ण होना संभव नहीं है। तो इसीलिए आप भी कोशिश करें, थोड़ा सा मैं सभी साथियों से अनुरोध करता हूं कि आप भी ट्वीट करें और इन भर्तियों को ज़्यादा से ज़्यादा संज्ञान में लाने की कोशिश करें। इनको बहुत ही ज़्यादा से ज़्यादा एकदम ट्वीट करके आ, सरकार पर प्रेशर बनाया जाए ताकि वो जल्दी से जल्दी आपके 2022 आने से पहले इन भर्तियों को कंप्लीट करा लें। साथ ही 2011 के बाद से ना होने और हर साल शिक्षकों के सेवानिवृत्त होने के बाद स्थिति जो है और भी ज़्यादा बदतर होती जा रही है। उसके साथ पिछले दो साल से शिक्षक भर्ती के लिए आंदोलन चल रहा है, लगातार बेरोजगारी आंदोलन जो आप सभी को पता है। और प्रयागराज के बीएड है, डीएलएड है, बीटीसी है और टीईटी, सीटेट, पाँच लाखों बेरोजगार हैं जो दो साल से सरकार की नई भर्ती शुरू करने की मांग कर रहे हैं। दर्जनों बार ट्विटर का अभियान चलाया गया और उसके अलावा भी लखनऊ में धरना भी दिया गया, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हो रही है। तो साथियों, मैं आप लोगों से फिर भी यही कहूंगा कि देखो, हिम्मत नहीं हारनी चाहिए, कोशिश करते रहना चाहिए, एक ना एक दिन तो सरकार के कानों पर जूं रहेंगी जरूर, ठीक। इसीलिए तो अब ट्विटर के माध्यम से अगर वैसे नहीं जा सकते तो ट्विटर के माध्यम से बिल्कुल आंदोलन में भाग लीजिए। जो लोग नज़दीक के हैं या जो जाने में सक्षम है तो बिल्कुल जाइए, इलाहाबाद जाइए, प्रयागराज जाइए और वहां पर धरने प्रदर्शन में शामिल होइए साथ में। और उच्च प्राथमिक स्कूलों में भी सीधी भर्ती नहीं, परिषदीय उच्च प्राथमिक स्कूलों में नौ हजार चार सौ इक्यावन पद खाली पड़े हैं, लेकिन सरकार ने इन स्कूलों से सीधी भर्ती पर लोक रोक लगा रखी है। दो हज़ार तेरह की बात करते हैं, 2013 में गणित और विज्ञान विषय के उनतीस हजार तीन सौ तैंतीस सहायक अध्यापकों की भर्ती के बाद उच्च प्राथमिक में भी कोई भर्ती नहीं हुई है अभी। ये बहुत सारी कमियां हैं, बहुत सारी समस्याएं हैं जो यहाँ पर हमें देखने को मिल रही हैं। तो दोस्तों, मैं ये यही आप लोगों से गुजारिश करता हूं कि सब लोग एकजुट हो जाइए, क्योंकि एकजुट होने में ही हम सबकी भलाई है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि ये न्यूज आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो बिल्कुल लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। साथ में अपने जितने साथी हैं उनको बताइएगा कि, कि क्या कंडीशन चल रही है, परिषदीय स्कूलों में शिक्षकों की क्या कंडीशन चल रही है, नगरीय क्षेत्र में क्या चल रही है, उच्च प्राथमिक स्कूलों में क्या चल रहा है। दो साल से शिक्षक भर्ती के लिए आंदोलन कर रहे हैं बेरोजगार। तो ये बहुत सारी समस्याएं हैं ताकि सब लोग इसके प्रति जागरूक हो सके। तो दोस्तों, मुलाकात करेंगे एक और नई अपडेट के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।